शिरी ब्रिस्पतिवार प्रत कथा भारत वर्ष में एक प्रतापी और दानी राजा राजी करता था वहनित गरीबों और भ्रामणों की साहता करता था ये बात उसके रानी को अच्छी नहीं लगती थी वो नहीं गरीबों को दान देती और नहीं भगवान का पूजन करती थी और राजा को भी दान देने से मना किया करती थी एक दिन राजा शिकार खेलने वनको गए हुए थे तो राणी महल में अकेली थी उसी समय ब्रिस्पति देव सादू वेश में राजा के महल में भिक्षा के ले गए और भिक्षा मागी रानी ने बिक्षा देने से इनकार कर दिया और कहा हे साधु महराज मैं तो इस दान पुर्णी से तंगा गई हूँ मेरा पती सारा धन लुटाते रहते हैं मेरी इच्छा है कि हमारा धन नस्ठ हो जाए फिर ना रहेगा बास ना बजेगी बासुरी साधु ने कहा देवी तुम तो बड़ी विचित्र हो धन संतान तो सभी जाते हैं पुत्र और लक्ष्मी तो पापी के घर भी होने चाहिए यदि तुमारे पास अधिक धन है तो भूकों को भोजन दो प्यासों के लिए प्याव बनवाओ मुसाफिरों के लिए धर्मशालाएं खुलवाओ जो निर्धन अपनी कुमारी कर्णियों का विवाह नहीं कर सकते उनका विवाह करा दो ऐसे और कई काम हैं जिनके करने से तुमारा यश लोग पर लोग में फैलेगा परन्तु रानी पर उपदेश का कोई प्रभाव ना पड़ा कहने लगी महराज आप मुझे कुछ मत समझाए मैं ऐसा धन नहीं चाहती जो हर जगा बाटती फिरू सादू ने उतर दिया कि यदि तुमारी ऐसी इच्छा है तो तथास तू तुम ऐसा करना कि ब्रस्पतिवार को घर लीप कर पीली मिटी से अपना सिर्ध होकर इसनान करना भट्टी चढ़ा कर कपड़े धोना ऐसा करने से आपका सारा धन नस्ठ हो जाएगा इतना कहकर वैं सादू माराज महां से आलोप हो गए सादू के कहे अनुसार बातों को पूरा करते करते रानी को केवल तीन ब्रस्पतिवार ही बीते थे कि उसकी समस्त धन संपती नस्ठ हो गई अब भोजन के लिए राजा का परिवार तरसने लगा तब एक दिन राजा ने रानी से कहा हे रानी तुम यही रहो मैं दूसरे देश को जाता हूँ क्योंकि यहां पर सभी लोग मुझी जानते हैं इसलिए मैं कोई छोटा काम नहीं कर सकता ऐसा कहका राजा परदेश चला गया वहाँ वह जंगल से लकड़ी काट कर लाता और शहर में बेशता इस तरह से वह अपना जीवन वितीत करने लगा इधर राजा के परदेश चाते ही रानी और दासी दुखी रहने लगी एक बार जब रानी और दासी को साथ दिन तक बिना भोजन के रहना पड़ा तो रानी ने अपनी दासी से कहा ये दासी पासी के नगर में मेरी बेहन रहती है वह बड़ी धन्वान है तो उसके पास जा और कुछ लेया ताकि थोड़ी बहुत गुजर बसर हो जाए दासी रानी की बेहन के पास गई उस दिन गुरुवार था और रानी की बहन उस समय ब्रिस्पतिवार व्रत की कथा सुन रही थी दासी ने रानी की बहन को अपनी रानी का संदेश दिया लेकिन रानी की बहन ने कोई उत्तर नहीं दिया जब दासी को रानी की बेहन से कोई उतर नहीं मिला तब है बहुत दुखी ह shuttle, उसे ग्रोध भी आया, दासी ने वापसा कर रानी को सारी बात बता दी, सुनकर रानी ने अपने भागी को कोसा, उतर रानी की बढ़ी बेहन ने सोचा कि मेरी बेहन की दासी आई ती, परन्तु मै उससे नहीं बोली, इससे वह बहुत दुखी हुई होगी। करथा सुनकर और पूजन समाप्त करके वह अपनी बहन के घर आई। और कहने लगी है बहन, मैं ब्रसपतिवार का वरत कर रही थी, तुम्हारी दासी मेरे घर आई थी, परन्तु जब तक कथा होती है, तब तक ना तो उठते हैं और नहीं बोलते हैं, इसलिए मैं नहीं बोली, कहो दासी क्यों गई थी। रानी बोली बहन, तुमसे क्या चुपाऊं, हमारे घर में खाने तक को अनाज नहीं था। ऐसा कहते कहते, रानी की आँखे भर आई। उसने दासी समेत, पिछले साथ दिनों से भू पहले तो रानी को विश्वास नहीं हुआ, पर बहन के आग रह करने पर उसने अपनी दासी को घर के अंदर भेजा, तो उसे सचमुष अनाज से भरा हुआ एक खड़ा मिल गया। ये देख कर दासी को बड़ी है रानी हुई। दासी रानी से कहने लगी है रानी, जब हमको भोजन नहीं मिलता, तो हम ब्रत ही तो करते हैं, इसलिए क्यों ना इनसे व्रत की कथा और विधी पूछ ली जाए, ताकि हम भी व्रत कर सकें। तब रानी ने अपनी बहन से ब्रस्पतिवार व्रत के बारे में पूछा। उसकी बहन ने बताया, ब्रस्पतिवार के व्रत म अपने घर को लोट गई साथ दिन के बाद जब गुरुवार आया तो रानी और दासी ने वृत रखा गुड साल में जाकर चना और गुड लेकर आई फिर उससे केले की जड तथा विश्णु भगवान का पूजन किया अब पीला भुजन कहां से आए इस बात को लेकर दोनों बहुत दुखी थे क्योंकि उन्हाने वृत रखा था इसलिए ब्रस्पती देव उनसे प्रसन थे इसलिए भी एक साधरन व्यत्ती का रूप धरन कर दो थालों में सुन्दर पीला भोजन दासी को दे गए भोजन पाकर दासी प्रसन होई और फिर रानी के साथ मिलकर भोजन ग्रैंड किया उसके बाद वे सभी गुरुआरण को वरत और पूजन करने लगी ब्रस्पती भगवान की करपासे उनके पास फिर से धन सम्पति आ गई परन्तु रानी फिर से पहले की तरह आलस्य करने लगी तब दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इसी प्रकार आलस्य करती थी तुम्हे धन रखने में कस्ट होता था इस कारण सभी धन नस्थ हो गया और अब जब भगवान ब्रिस्पती की करवास से धन मिला है तो तुम्हें फिर से आलसे होता है रानी को समझाते वे दासी कहती है कि बड़ी मुसीबतों के बाद हमने ये धन पाया है इसलिए हमें दानपुर्णे करना चाहिए भूके मनुश्यों को भोजन कराना चाहिए और धन को शुबकारियों में खर्च करना चाहिए जिससे तुम्हारे कुल का यश बढ़ेगा स्वर्ग की प्राप्ती होगे और पितर प्रसन होंगे दासी की बात मानकर रानी अपना धन शुबकारियों में खर्च करने लगी जिससे पूरे नगर में उसका यश फ्यलने लगा उधर वे राजा एक दिन दुखी होकर जंगल में पेर के नीचे आसन जमा कर बैठ कया वे अपनी दशा को याद करके व्याकुल होने लगा ब्रस्पतिवार का दिन था एका एक उसने देखा कि निर्जन वन में एक साधू प्रकट हुए वे साधू वेश में सम ब्रस्पति देवता थे लकड़हारे के सामने आकर बोले हे लकड़हारे इस सुनसान जंगल में तो चिंता मगन क्यों बैठा है लकड़हारे ने दोनों हाथ चोड़कर प्रणाम किया और उतर दिया महात्मा जी आप सब कुछ जानते हैं मैं क्या कहूं ये कहकर पहरोने लगा और साधू को अपनी आत्म कथा सुनाई महाराज जी ने कहा तुमारी इस्तरी ने ब्रस्पती के दिन ब्रस्पती भगवान का निरादर किया है जिसके कारण डुरस्ठ होकर उन्होंने तुमारी ये दशा कर दी अब तुम चिंता दूर करके मेरे कहने पर चलो तो तुमारे सभी कस्ट दूर हो जाएंगे और साथ अपने सारे परिवार और सुनने वाले प्रेमियों में अमरित और प्रसाथ बाटकर आप भी क्रहन करो ऐसा करने से भगवान तुम्हारी सब मनुकामनाई पूर्ण करेगे सादू के ऐसे वचन सुनकर लकड़हारा बोला हे प्रभो मुझे लकड़ी बेचकर इतना पै के दिन तुम रोजाना की तरह लकड़िया लेकर शेहर को जाओ तुमको रोज से दोगुना धन प्राप्त होगा जिससे तुम भलिभाती भोजन कर लोगे और ब्रस्पतिदेव की पूजा का सामान भी आ जाएगा इतना कहकर साधू अंतर ध्यान हो गए धीरे धीरे समय बी परन्तो जब दुबारा गुरुवार का दिन आया तो ब्रस्पतिवार का ब्रत करना भूल गया इस कारण ब्रस्पति भगवान नाराज हो गए उस दिन उस नगर के राजा ने विशाल यगी का आयजन किया था और शेहर में ये घोशना कर दी कि कोई भी मनुष अपने घर म भूजन ना बनाए ना आग जलाए समस्त जनता मेरे हां भूजन करने आए इस आग्या को जो न मानेगा उसे फांसी की सजा दी जाएगी इस तरह की गोशना संपूर्ण नगर में करवा दी गई राजा की आग्या निससार शेहर के सभी लोग भूजन करने गए लिकिन रानी ने निश्चे किया कि मेरा हार इसी मनुषी ने चुरा लिया है उसी समय सिपाहियों को बुलाकर उसको कारागार में डलवा दिया जब लकड़हारा कारागार में पड़ गया और बहुत दुखी होकर विचार करने लगा कि नजाने कौन से पुरुजनम के कर्म से कथा नहीं करी इस कारण तुझे ये दुख प्राप्थ हुआ है अब चिंता मत कर ब्रस्पतिवार के दिन कारगार के दरवाजे पर चार पैसे पड़े मिलेंगे उनसे तू ब्रस्पतिदेव की पूजा करना तेरे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे ब्रस्पति के दिन उसे चा हार उसी खूटी पर लटका है अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो मैं तेरे राजी को नस्ट कर दूँगा इस तरह रात के सपन को देखकर राजा प्रात्यकाल उठा और खूटी पर हार देखकर लकड़हारे को बुला कर चम्मा मागी और लकड़हारे को योगी सुंदर वस् तलाब हुए था बहुत सी धर्मशाला मंदिर आदी बन गई हैं राजा ने पूछा ये किसका बाग और धर्मशाला है तब नगर के सब लोग कहने लगे ये सब रानी और बांदी के हैं तो राजा को आश्चेरी हुआ और गुस्सा भी आया जब रानी ने ये खबर सुनी क राजा आ रहे हैं तो उन्होंने बांदी से कहा हिदासी देख राजा हमको कितनी बुरी हालत में छोड़ गए थे हमारी ऐसी हालत देखकर वो लोटना जाए इसलिए तो दरवाजे पर खड़ी हो जा आग्या नुसार दासी दरवाजे पर खड़ी हो गई राजा आये तो उ अभी प्रस्पतिदेव का पूजन करते हैं परंतु मैं प्रती दिन दिन में तीन बार कहानी और रोज वरत किया करूंगा अब हर समय राजा के दुपटे में चने की दाल बंदी रहती और दिन में तीन बार कहानी कहता एक रोज राजा ने विचार किया कि चलो अपनी बहन कि यहां को चलने लगा मार्ग में उसने देखा कि कुछ आदमी एक मुर्दे को लिये जा रही है उन्हें रोक कर राजा कहने लगा अरे भाईयो मेरी ब्रस्पतिदेव की कथा सुन लो वे बोले लो हमारा तो आदमी मर गया है इसको अपनी कथा की पड़ी है परन तो कुछ आदमी बोले अच्छा कहो हम तुम्हारी कथा भी सुनेंगे राजा ने दाल निकाल ली और जब कथा आधी हुई थी कि मुर्दा हिलने लग गया और जब कथा समाप्त हो गई तो राम राम करके वहमनश उठकर खड़ा हो गया आगे मार्ग में उसे एक किसान खेत में हल चलाता मिला राजा ने उसे देखा तो उसे बोले अरे भाईया तो मेरी प्रिस्पतिवार की कथा सुन लो किसान बोला जब तक मैं तेरी कथा सुनूँगा तब तक चार हरया जोत लूँगा जा अपनी कथा किसी और को सुनाना इस तरह राजा आगे चलने लगा राजा के हटते ही बैल पचाल खाकर गिर गए और उस किसान के पेट में बड़ी जोर का दर्थ होने लगा उसी समय उसकी मा रोटी लेकर आई जब उसने ये देखा तो अपने पुत्र से सब हाल पूछा और बेटे ने सभी हाल कह दिया तो बुड़ी दौड़ी उस गुड़ सवार के पास गई और उससे बोली कि मैं तेरी कथा सुनूंगी तो अपनी कथा मेरे खेट पर चलकर ही कहना राजा ने बुड़िया के खेट पर जाकर कथा गई जिसके सुनते ही बैल उठ खड़े हुए और किसान के बेट का दर्द भी बंद हो गया राजा अपनी बहन के घर पहुचा बहन ने भाई की खूब महमानी की दूसरे रोज प्राते काल राजा जगा तो वह देखने लगा कि सब लोग भोजन कर रहे है राजा ने अपनी बहन से कहा ऐसा कोई मनुश्य है जिसने भोजन ना किया हो मेरी प्रिस्पतिवार की कथा सुन ले बहन बोली है भाईया ये देश ऐसा ही है पहले यहां लोग भोजन करते हैं बात में अन्य काम करते हैं अगर कोई पडोस में हो तो देखाऊ वो ऐसा कहकर देखने चले गई परन्तु से ऐसा कोई व्यक्ति नहीं मिला जिसने भोजन ना किया हो अतहवे एक कुमार के घर गई जिसका लड़का विमार था उसे मालुम हुआ कि उनके यहां तीन रोज से किसी ने भोजन नहीं किया है रानी ने अपने भाई की कथा सुनने के लिए कुमार से कहा वे तयार हो गया राजा ने जाकर ब्रस्पतिवार की कथा कही जिसको सुनकर उसका लड़का ठीक हो गया अब तो राजा की परशंसा होने लगी एक दिन राजा ने अपनी बहन से कहा हे बहन अब हम अपने घर को जाएंगे तुम भी तयार हो जाओ राजा की बहन ने अपनी सास से कहा सास ने कहा हाँ चली जा परन्तु अपने लड़कों को मत ले जाना क्योंकि तेरे भाई के कोई संतान नहीं है बहन ने अपने भाईया से कहा हे भाईया मैं तो चलूगी पर कोई बालक नहीं जायेगा राजा बोला जब कोई बालक नहीं जाएगा तब तुम भी जाकर क्या करोगी बड़े दुखी मन से राजा अपने नगर को लोटाया राजा ने अपनी राणी से कहा हम निर्वंशी राजा है हमारा मुझ देखने का धरम नहीं है और कुछ भोजनादी नहीं किया राणी बोली हे प्रभो ब्रस्पती देव ने हमें सब कुछ दिया है वे हमें संतान अवश्य देंगे उसी राद को ब्रस्पती देव ने राजा से सौपन में कहा हे राजा उठ सभी सोच त्यांते तेरी राणी गर्व से है राजा को ये बात सुनकर बड़ी खुशी हुई नवे महिने में उसके गर्व से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ तब राजा बोला हे राणी इस तरी बिना भोजन के रह सकती है पर बिना कहे नहीं रह सकती जब मेरी बहन आये तब तो मुझे कुछ मत कहना राणी ने सुनकर हा कर दिया जब राजा की बहन ने ये शुप समचार सुना तो वह बहुत खुश हुई और बधाई लेकर अपने भाई के हाई तब ही राणी ने कहा घोड़ा चड़कर तो नहीं आई गधा चड़ी आई राजा की बहन बोली भाभी मैं इस प्रकार ना कहती तो तुम्हें संतान कैसे मिलती ब्रस्पति देव ऐसे ही है जैसी जिसके मन में कामनाई है सभी को पूर्ण करते हैं जो सद्भावना पूर्वक ब्रस्पति वार का व्रत करता है और कथा पढ़ता है अत्वा सुनता है इस दूसरों को सुनाता है प्रस्पति देव उसकी सभी मन मनुकामनाई पूर्ण करते हैं प्रेम से बूली ब्रस्पति देवा स्वामी जै ब्रस्पति देवा चिन चिन भोग लगाऊं कदली फल मेवा ओम जै ब्रस्पति देवा तुम पूरण परमातमा तुम अंतर्यामी स्वामी तुम अंतर्यामी जगत पिता जग दीश्वर तुम सब के स्वामी ओम जै ब्रस्पति देवा चर्णामृत निजिनिर्मल सब पातक हरता सकल मनोरत दायक सकल मनोरत दायक क्रिपा करो भरता ओम जै ब्रस्पति देवा तन मन धन अरपन कर जो जन शरन पड़े स्वामी जो जन शरन पड़े प्रभु प्रकट तब हो तुम प्रकट निजिनिर्मल कर प्रभु प्रकट तब हो कर आकर द्वार खड़े ओम जै ब्रस्पति देवा दीन दयाल दयान धी भाक्तन हितकारी स्वामी भाक्तन हितकारी पाप दोश सब हरता भव बंधन हारी ओम जै ब्रस्पति देवा सकल मनोरत दायक सब संशयतारो स्वामी सब संशयतारो विशय विकार मिटाओ संतन सुखकारी ओम जै ब्रस्पति देवा जो कोई आरती तेरी प्रेम सहित गावे स्वामी प्रेम सहित गावे जे स्ठानन्द बंध सो सो निश्चय पावे ओम जै ब्रस्पति देवा स्वामी जै ब्रस्पति देवा चिन चिन भोग लगाओं गदली फल मेवा ओम जै ब्रस्पति देवा झाल